जस पंजाबी देख देख दे साय दर्शकनु मेरे वलो प्यार भरी सस्रीकाल तुसी वेख रही हो प्रोग्राम अज दा मुद्धा ते मैं तोड़ी होस्ट आश्मिता सारे आज दे प्रोग्राम विच स्वागत है ते साड़ी उमीद है के तोड़ा वीक वदिया तरीके नाल गुजरिया होएगा ते वीकेंड दे तोड़ी तियारी चल रही है अज इस प्रोग्राम दे विच मैं कुछ थोड़ा जा वक्ता जा टॉपिक लेना चांदी है बिकुज सानु जो कम्यूनिटी दो फीड़ाइक से नों मिल दा है उस फीड़ाइक दे मताबिक ही अपने प् प्रोग्रामिंग दे ये तो अनु ते अज मैं तोड़नाल प्रोग्राम सांजा करना चांदी हैं स्कैम्स बारे बिकुज सानु वक्वक रिपोर्टा सुन अनु मिल रही हैं कि जो नॉर्मल स्कैम ते फ्रॉड दी एक्टिविटी हुन दिये पावियो एमेल जरिये या फो मैं ते टी कॉन्समर्स हान उन्हान नु कोवेड दे श्कैम सुत बच के रहना चाहिदे ते इवन जो फैडरल र्रेजर्व ये वने भी केया एककि कॉन्सुमर्स नु कोवेड रिले टे जो पेमेंंट्स वन आ है उन तो बहुत ही केर५ूल होना चाहिदे पाएच एवन जो United States ते विच एक Consumer Protection Agency है गी Independent ओवाच डॉग उन्नू कहन दे लोका दी Protection ली Better Business Bureau जन्नू कहा जानदा है ओ भी report कर रहे हैं कि medical related scams काफी लोका नू इस विले target कर रहे है phone दे जरी है, calls दे, text दे जरी है In fact, ए गल हुन इन्नी वद गी है कि जो United Nations है, ओ भी कह रही है कि लोका नू worldwide इन scams तो बज़ के रहना चाहिदा है कि वक वक criminal groups या जो इस तरह दे scam organizations होनी है ओ लोका नू health नू लेके, COVID नू लेके हून target कर रहे है scam दे तोर दे ते मैं ना के सिरफ तौड़नाल कुछ तरह दे scams शेयर करांगी अजदे episode वेच पर मैं चांदी है तुसी सानू ज़रूर call करके अपने experiences दसो कि किस तनादे तदे experiences रहे है you know सानू पता है कि कोई बहुत ही lucky individual या बहुत ही ज़्यादा समयदार individual होएगा जिनानू इस चीज देनाल experience नहीं होया है मैं तोनू अपना personal incident भी शेयर कर सक दिया मेरे नाल भी unfortunately एक दो बारी इस तरह होया है कि identity theft या fraudulent कोई utility दे तौर ते कॉल करके लोका ने advantage लें दी कोशिश किती है और सारी stories तौर नल शेयर करांगी बट मैं सब तो पहले तौनू दसना कि इस program दे विच कुछ जो common scams हों दे आज दी जेट विच ओ मैं तौर नाल उना दी जानकारी तौनू देवांगी but most importantly जो सब तो important चीज इस program दे विच तुसी ले सक देओ कि किस तरह तुसी इन scams तु बच सक देओ की जानकारी तौनू पहले तो पता होनी चाहिए ताकि तुसी recognize पहचान सको कि कोई चीज असल दी हैगी या ओ कोई जूट मूर्दी scam या fraud हैगा ते इस scams तौर नाल इना नो एक बाई एक breakdown करांगे थोड़ा बहुत ते दसाएं किस तरह तुसी अपने आपनो इना तो बचा सक देओ ते once again ए प्रोग्राम बिल्कु लाइव जा रहे है मैं चांद नहीं है कि तुसी call करके अपने experiences या गर त इकुल कोई advice है जो तुसी सादे viewers देना शेर कर सक देओ इस topic नो लाके तुसी जुरूर सानू call करो ते सादेना ओचीज शेर करो ते थे अपा एक छोटी जी break ले रुक रहे हैं बड़ ब्रेक तो बाद अपा सारी देना information शेर करांगे किस तरह ते scams अज कल चल रहे है ते क इस तरह तुसी वना तो बच सक देओ ब्रेक तो बच सादे दा स्वागत तुसी वेख रियो प्रोग्रम अज दा मुद्धा ते गल हो रही है वक वक कॉमें स्काम्स ते फ्रॉड्स दी जो शाद तोनू शिकार बना सक देए अज दी देख देविच जिते इनी जादा लोका नू हल्थ दी भी अंसर्टंटी ए एकनॉमिक अंसर्टंटी भी हैगी वक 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 फेडरल एजनसी रिपोर्ट कर रही है कि बैंक दे ख्लाइंट्स नू ते पेशेंट्स जो वक वक हेल्थ के इंस्टूशन दे नाल कने पेशेंट्स नहीं रुक दे ना उना दा कम रुक दे आए सो तुसी भी बच करो जो कुछ कॉमिन स्कैम्स जिना दे बारे में अज तौनू जानकारी देना चांदी हैं उना दे विच मनी दे भी स्कैम्स इंक्लूड़िद हन तो अड़ी इमेल दे जरीये जो स्कैम्स आन द गेया बिकश अबिसली इस्टिमिलस पेमेंट्स नू लाके लोग की काफी हून इंटरैक्शन करें आयरेस देनाल ते लास्टली इन फॉर्चनली बहुत ही साद चीज जो सानू एदी गल करनी पहरी आज बच चारिटी दे विच भी स्कैम्स बहुत ही जादा हो रहे थे उन इसान तरीके न लोग पैसा ले सकदे हो जरूर लेंदे है जिते क्रिमिनल अक्टिविटी आंदी है एक जरिया इजी मनी बनान दा किसी नो तुसी स्कैम करके ले सकदे हो एंड जो इस तरह दे चोर हुंदे है अफ्कोर्स ओ चोरी कर रहे है उना दी फेवरिट चीज तोड टे बैंक अकाउंट ओ पैसा गया ओ वापिस नहीं आंदा एंड वायर ट्रांसफर एक इस तरह दी जरिया है पैसा देंदा कि तुसी अपने बैंक तो पैसा चड़ता तुसी थर्ड पार्टी किसी एजंसी या वेंडर नो या किसी भी कंपनी नो यूज किता ते ओ रिस्प कि तुसी फिर भी कर सक्दें बट पहले तुनु किस तरह रेक्टनाइज कर सक्दें तुसी के वायर स्कैम तौड नाल हो जा रहे हैं हुन मैं तुनु एक परसनल स्टोरी दस दिया हैं जो मेरे नाल भी हुया हुन मैं अपने अपनू थोड़ा जानकार समझ दिया इन चीज अपने अपने तुसी जो ओवर्डू अमांट है अगर हुने ही सानु पे नहीं किता तौड आप बिजली कट देनी हैं हुन तुसी सोच सक्देओ मेरा ओफिस ता स्टूडियो है ते सादे स्टूडियो वेच बिजली सब तो इंपॉर्टन एक यूटिलिटी है की सो मिन्नु आल अफ अफ़डन हुया के ओके ए ताप नहीं हो सगदा बिजली थोईना तुसी कट सगदेओ लाग दिस रिली सीरियस राइट के मैं की करना इ नहीं है कि मेरे ख्याल स्टा कोई आटोमेटिक पेमेंट दा होना चाहिए सिस्टम कोई बैंक अकाउंट तो डिरेक्ट ट्रांसफर या क्रेडिट कार्ड ऑन फाइल या कुछ और देकोल होना चाहिए सी ते क्यों नहीं उन्नु यूज किता मैं जदो उन्नु एक क्वेश् जरीए हूने सेंड करो ते मैं भी शशुपंच पैगी के ओके हुन मैं बैंक दे जरीए सेंड करां पैसे या ड्रेक्ट ट्रांसफर वायर करां ते बंदे ने फिर मेंनों क्या कि देखो जी बैंक ट्रांसफर नु लग दे एक दो दिन ते साधे कोल टाइम सिरफ दो कगंट है तो आड़ी बिजली कोई कटन आ रहा है ओन राउट है ते मैं भी थोड़ी डरगी मैं कि ओके मैं वायर ट्रांसफर कर दिया फिर मेंनों कुछ जिद्धा ओ अलार्म बैल्स घंटी वाज दिया ना कि ने नी एक कोई सही नहीं लग रहा है फिर मैं बंदे नू होर क्वेस फ्राड सेगा पर तुसी समझ सकते हो कि के सतना एक काम कर दे किस तरह तन्हुँ डरान दे भी ए तो अनुँ थोड़े जी इंफरमेशन दे कि कर लेंदे कि यह लिजिटिमित अन्ट अन्ट नों किसी जदा के नहीं कोईक्पेमेंट दे तरफ पुश कर दे कि नहीं हुने प पार्टी कंपनी या किसी भी दा ना लाके तो उनू कह रहे है कि तुसी हुने पैसे वायर करो सानू रेड फ्लाइग होना चाहिए है ओ बिलकुल स्कैम हो सकता है जिनने ज़्यादा तुसी उना नो क्वेस्टन पुछ सकते हो तो उनू पुछने चाहिए है तो वरिफाइ के ओ लिजिटिमिट हन और सही हन या नहीं वंस अगान यह इस तरह देवी वायर ट्रांसफर स्कैम्स अपा सुने है के तौड़े कोई रिष्टेदार बनके तो उनू कोई इमेल आओगी या कोई मेसेज आओगा तो अड़ा कोई रिष्टेदार जना तुसी गल नहीं किती रिसेंटली उन्हानु पैसे यांदी लोड है और यह इमेल वेच या मैसेज वेच कि तुसी किसे नू दसे हो ना किसानू पैसे दी लोड है बट फटा फटा इस अकांट विच पैसे तुसी सेंड कर दो सो वन्स अगान क्वेश्चेंज पुछो उस चीज नू वेरिफाय चेक करो कि यह सच मुच दी हैगी या कोई साधा फैदा उठान दी कोशिश कर रहे है वन्स अगान बेग रड फ्लाग कोई तुनू कहनदा है कि सिरफ ता सिरफ ओ वायर या मनी ट्रांसफर दे जरिये तो आड़े तो पैसे लेना चांदे है तुनू जरूर उस चीज तो केरफूल रहना चाहिदा है Another type of scam जो अज अनफोर्चनेटली बहुत ही ज्यादा पॉपिलर होया है ओ हैगी जो इस तरह दे एडवांस फी लोन हुंदे है एडवांस फी लोन की हुंदा है तो नू लोन चाहिदा है जो once again अज दी डेट विच हर एक बंदे नू लोन चाहिदा है economic, financial, hardship most, सारे अनू फील हो रही है तो नू कोई कहनदा है कि हांजी तो नू लोन देदांगे बड़ तो नू लोन देन तो पहले तुसी सानू कुछ ओदी फी देओ तुसी सानू पैसे देन तो पहले तुसी सानू पैसे पे करो तुसी समझ सकते हो कि केस तरह बहुत इसली एक फ्रॉड हो सकता है कि अगर तौनू उनाने लोन देना है तौड़ा कोई collateral हो देखनगे तौड़ी bank statements share देखनगे और तौड़ा तो पैसे नहीं वंगेंगे तौनू once again सवाल पुछने चाहिए उस चीजनू verify करना चाहिए कि एपा में कोई bank हैगा legitimate कोई lender है उनादी कोई website है अगर ओ कह रहे है कि अपा फ्लान ना टिमकाना vendor हन उनादी website जाके चेक करो उनानू कोऊ कि अपा तौनू call back करांगे website जाके ओस website ते number नू call करो ताकि तौसी verify करो ताकि तौनू पता होए कि जिना ने तौनू reach out किता हो सच मुझे लेंडर या लोन सिगे भी या कोई तौड़ है तो ओदना ही पैसे खडा रहे है सी राइट तो इस अनू पैसा किसी नू वाइर करता तौनू पैसा वापस मिल सकता है फिर भी रेकमेंड एही हैगा कि अगर तौड़ नाल इस तौना दा स्कैम हुंदा है वाइर ट् स्पिसिफिकली एंड तुसी आम जो मेन कंपनी जिस्ता मनी ग्राम हो गया या वेस्टर्न यूनियन हो गया अगर तुसी इनादे जरीये पैसा सेंड किता है तौनू लगदा है स्कैम है या तौनू कंफर्म हो जानदा है सब तो पहले इनानू कॉंटक्ट करो पावे हो कु इस तरह दे स्कैम विच भी तुसी पुलीस नू फोन करोगे रिपोर्ट बनाओगे ओ तौन तो पुछंगे तुसी मनी ग्राम या वेस्टर्न यूनियन नू कॉंटक्ट करके ए चीज दसी उनानू तो तौनू ए चीजा करनिया चाहिदिया आल अल अफ दम मनी ग्राम वेस अगर तौन आल इस तरह दा कोई स्कैम होंदा है कि तुसी 911 नू कॉल करो बट जो भी तौनी लोकल पुलीस प्रीसिंक्ट है उना दा लोकल तुसी नंबर लब के उनानू कॉल करके चीज रूर रपोर्ट कर सकते हो कि साड़े नाल इस तरह दा स्कैम होया है और अपा ओधी दर्ज कराना चानने है बिकुज ओधा रेकर्ड वंस अगेन बहुत इंपोर्टन है तो अनू नहीं पता है कि डाउन दरोड तोड़े हो की काम आ सकता है एसे तरह होर वक्रे वक्रे स्कैम मैं तो अनू आल आज डिसकस करना चाननी है तो अनू थोड़ी जी जान काई देना जाननी है इते हैं अपाई छोड़ी भी ब्रेक लिए रुक रहे हैं ब्रेक तो बाद मैं तो अनू इमेल स्कैम बारे दा संगी सो जुड़े रहो इस तरह गल जाई रहेगी ब्रेक तो उस पार ब्रेक तो बालिक बाद फिर सारेंदा स्वागत तुसी वेकरियो प्रोग्राम अज दा मुद्धा थे थोड़ी जी तो अडिनाल इन्फरमेशन शेर कर रहे हैं कि किस तरह दे वक वक स्कैम ते फ्राइड अज दी डेट विच बहुत ही जादा चल रहे है ते तो अनू इस जानकारी होनी चाही दे ता कि तुसी उनादा शिकार ना बनो जिस तरह तानू ब्रेक तो पहले दस्याओ सी सब तो पॉपिलर स्कैम ऑफकोर्स पैसे दे अरांड रिवॉल्व कर दे हैं जो सब तो ईजी वेए कि कोई स्कैम या कोई चोर कोई क्रिमिनल तो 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 किसी ौधि ट्रिक करके श्कैम करके तोडे तो वाय ट्रांसफर रही एक बाए तुसी वाय ट्रांसफर रही पैसे किस सिनों देते ऑ तो उन्नू वापिस मोस्ट लइकली नहीं मिल सक़ते एक बारी तोड़े बैंक तो पैसे लिकल गए बहुत ही ज़्यादा डिफिकल्ट हो जाना है उन्हानों वापिस लेंदा सो बहुत ही केरफुली तो अन्हों इन चीजां ते ध्यान रखना चाहिए है कि तुसी किसे न्हों वायर कर रहे हो सारी information check करो कि ओ करेक्ट है कि कोई scam ता नहीं है कोई तो अन्हों fool ता नहीं कर रहे है जिथे वायर scams आन्दे है उथे एक बहुत ही होर वड़ी scam दी तुसी साज़िश कह सकते हो ओ है कि email scams, email जरीए कोई तो अन्हों क्यों scam करना चाहोगा तुसी सोचो किन्नी ज्यादा personal information हों दी है अगर कोई तुसी email विच access कर लेंदा है ओ देच तुसी date of birth, तुसी social security हो सक दी है तुसी पावे tax returns, तुसी address, तुसी पुराने addresses, तुसी family दी information की कुछ नहीं तुसी email चुंदा ते ओस चीज नू लेके कोई भी तुड़ी identity ही पूरी चोरी कर सक दे है अगर किस ने तुड़ी identity चोरी कर ली तुड़ी ना दे अंडर तुड़ी social security, तुड़ी date of birth तुड़ी ना लेके कोई तुड़ी ना दे अंडर credit card खोल सक दा है लोन ले सक दा है की कुछ नहीं कर सक दा है पूरी ओड़ी identity ही बना सक दे है तुड़ी identity and ओस identity दे अंडर की कुछ नहीं कर सक दे है यह चीज बहुत ही जादा serious है एंड एक जो तौड़ी email है ओ एक बहुत ही जिदा कहलो easy target है गा इस तरह दे scammers ले जदो उना नो किसे दी personal information चाही दी हुन दी है so email scam जिदा मैं कहा है mostly तौड़ी identity नो चोरी करन ले exist कर दे है so किस तरह तौड़ी spot कर सक दे हो एक email scam राइट की चीज़ा है अगर तौड़ी email विच ओ आंदी है तो अनू लगना चाहिए कि इस scam है okay screen ते तौड़ी देख सक दे हो कुछ bullet points ए जो information तौड़ा credit card number तौड़ा bank account तौड़ा pin, password, social security होर कोई भी sensitive information अगर कोई तौणू email जरीए पुछ रहा है या तौणू ए कह रहा है कि तुसी इस link नो click करके ए information सानू देओ ओ तुसी जरूर चेक करो कि scam ता नहीं है for example हुन email दे वेच अगर तौणू कोई email आंदी है ओदा तुसी sender जो sender दी field हुन दी है उन्नू check करो कि email आई के देतो है email कह सक दिये के bank of america तो आई है for example right but अगर bank of america दी email है जो sender दी field हुन दी है ओदे वेच लिख्या हुएगा you know communications at bankofamerica.com right ए उन्हादी email address हुएगी for example अगर कोई scam कर रहे है तौनू ओदी शैद हो सकदी email address bankofamerica at yahoo.com अब bank of america इन्ही वड़ी company है उन्हादी email address yahoo देनाल क्यों हुएगी उन्हादी अपनी email हुएगी right so this is an example कि तुसी केस तना इस चीज तो बच सकदे हो इते भी मेरे कोल एक स्टोरी है unfortunately मैं खुद इस चीज दा शिकार बन चुकी है मेरी identity hack हुई सी email scam दे जरी exactly this kind of situation and once again एक किसी नू भी हो सकदा है तुसी पावे किने vigilant हो एक हो सकदा है बर जिते तोड़ी identity दे scams दी गालान दी है उते damage भी जादा हो सकदा है बर उते तोड़ी कोल protections भी जादा है because यह बहुत ही serious चीज है किसी दी identity चोरी करना है एक federal crime है right so मेरे नाल की होया साल को पहले मेनो एक email आई किसी पुराने apartment complex जिता मैं रहें दी सी सालों पहले उना दी sending address तो email आई मैं उन्हों गौर नाल नहीं चेक किता कि सची मुची उना दी सीगी ओथे लिखिया सी apartment दा ना मैं देखके मैं सोच आओ कि उन्हाने मिन्हों को document सेंड किता है scan करके मैं शयाद कोई पुरानी mail उत्थे चल गी उनाने मिन्हों email करती चलो मैं document download कर लिया document जदो मैं खो लिया मतलब junk mail जी सेगी कोई random newsletter मैं के ओके फालतू दी हैगी ओके चलो जी junk करती मैं उन्हों मैं शाम दी गल है मैं उन्हों डाउनलोड करके मैं आता चल गी अगले morning देखो less than 12 घंटे दे कम कम दे विच ए सारी चीज होई by the next morning किसीने मेरी email access कर ली सी ठीके जी email दे जरी उन्हाने मेरे bank जो मेरी online banking उन्हों आक्सेस कीता मेरे online bank विच जाके उन्हाने password reset कर लिया वो मेरी email ना जुड़या सी password reset करके मेरी email दा भी password change कर लिया मेरी banking दा भी password change कर लिया मेरी email दे विच होर वक वक application सी गी है Uber सी गी Venmo जो एक application जे दिनाल तुसी पैसे सेंड कर दे हो किसे नूँ सारे आदे password change कर ले and सारे नूँ use करना शुरू करता मेरी बैंक ने मेनू स्वेरे अलर्ट सेंड किती के all of a sudden तेरे कार्ड ते एक चार्ज आया है हवाई दी प्लेन टिकेट दा जो suspicious सा नूँ लग रहे है verify करो नू मैं ज़दो देखिया मैं हवाई दी कोई प्लेन टिकेट नी खरीदी यह की हो गया and I called them and they said AA होया है they said तुने password change किता सी मैं क्या नहीं फिर मैं अपनी email वेच लॉग इन करने दी कोशिच किती ओधा password change होया so you can imagine के इने छोटे समय वेच एक छोटी जी चीज मैं एक document से रफ डाउनलोड किता सी बस मैं कोई information नी दिती अगे मैं कोई अपनी social कोई कुछ अगे नी किसे नूँ दिता but फिर भी मेरी सिरफ email दे विच access करन तो बाद किन्नी अगे तो अगे तो अगे किन्नी ओडेंजरेस चीज बन सकदी सी कि मेरी पूरी identity मेरी सारी information नो ना दिको अलड़ी गई सी so उस तो बाद obviously हुन अगर तो अगे याइडेंटिटी इस तरह हैक हो जाने यह सब तो पहला step once again तुसी अपने local police नो फोन करो जो मैं किता मैं उन्हों किया कि इस तरह मेरी नाल हुए है मेरी identity स्टील हुई है यह federal तोर ते एक बहुत वर्ड़ा crime है उन्हाने ओधी रपोर्ट दर्ज कर ली फिर मैं कॉल किता अपने credit जो तोर दा credit monitor कर दा जिदा experience एक company है यह उन्हानों मैं किया कि तुसी मेरा credit lock down कर लो क्यों because किसी ने मेरी social, मेरी bank, मेरी full name, date of birth, सारी information, मेरी previous addresses, सब कुछ हो दिच सीगा उन्हाने चोरी कर ले ते मिन्हुए डर है कि कोई मेरे ना दे under कोई credit card ना खोले कोई loan ना ले कोई होर इस तरह दी activity ना करे जो बाच जाके मेरे credit score नो affect कर सकती है so एता steps चलो मैं thankfully ले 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 और छोटे समेच सब कुछ हो गया ते जादा damage नहीं होया कोई financial में नो damage नहीं होया कोई long term damage नहीं होया बर तुसी देख सकते हो किनी easily हो तो आड़े तो इंफरमेशन खिच के तो आड़े email नो access कर के की की damage कर सकते है so once again अगर तो आड़े कोई भी email आन दी है ओ पावे के IRS तो email है immigration US CIS तो email है किसी bank तो email है किसी company तो and ओ केंदे है कि तो आड़े information सानू चाहिए कि तुसी common चीज़ों use कर दे के जी साड़ा regular maintenance हो रही है and एदे जब आड़े नोटिस किता है कि तो आड़े कुछ information missing है ते तुसी जाके इस link नो click करके अपनी information पादो जी ए बहुत वर्ड़ा स्कैम है एदे तो उसी जरूर बच के रहो इननू verify करन ले तुसी email दा sender देखो कि के दे तो email actually के दे तो आई है राइट के जो ओ कह रहे है और सची ओदे तो ही आई है या किसे होड़ तो आई है दूजी चीज उसी जो कर सकते हो गर फर एक्जामपल तो आनू बैंक कॉल कर रहे है के साड़ी routine maintenance है और तो आड़ी information missing है और फिल करो उस email नो respond करन तो पहले या उस link दे विच कुछ भी email आई है तुसी confirm कर सकते हो के सची री सीगी भी या नहीं बहुत इजी है तो आड़ा बैंक तो नो थे दास दोगा के यास या नो ठीक है जी अगर तौनू कोई IRS तो नोटेस आंदा है तुसी पैसे ओ कर देओ बहुत common scam है तुसी बहुत ही ज्यादा पैसे ओ कर देओ गवर तौनू email करोगी तो आड़े तो इस तरह पैसे मंगल नहीं IRS ता सिस्टम जो तुसी पैसे ओनानू ओ भी कर देओ पेमेंट ता सिस्टम बहुत ही specific process है government agency है इस तरह तो आड़े तो पैसे नहीं लोगी never so ए तुसी इन चीजाते नजर रखके अपने आपनू पर्टेक्ट कर सकते हो but once again अगर तौनू लगदा है कि तुसी इस किसी स्कैम दा शिकार बन चुके हो जरूर इननू रपोर्ट करो इननू पुलीस विच भी रपोर्ट करो अपने बैंक ते नाल भी इननू रपोर्ट करो ते जो भी तो आड़े क्रेडिट कंपनी हैगी जो तो आड़े क्र आल रपोर्ट करके अपने क्रेडिट अपनी सारी मतलब फाइनाशल एक्टिविटी नू टेंपर एली फ्रीज भी कर सकते हो ओ काफी एक्स्ट्रीम स्टेप है ओ देनाल तुसी एक परियर ऑफ ताइम ले तुसी भी नी फिर जिता कहने है लाइक क्रेड करके उननू कर जो सब तो जादा इते इंपर्टन चीज एही हैगी कि तुसी अपनी विजिलेंस नाल अपनी यू नू केरफुलनेस नाल प्रटेक्ट कर सकदे अपने आपनों सब तो जादा इते तो उननू क्वेश्चिन करना चाहिए कि जदो भी तो उननू कोई चीज सिस्पिशिस होएगा ही होएगा सो उननू सानू definitely verify ते होर क्वेश्चिन करना चाहिए कि केस तरह यह चीज सानू हर्ट कर सकते है यह सानू बेवकुफ बनान दी कोशिश कर रही है राइट सो जिथे email scams इन इस तरह दे स्कैम्स आनने है वो थे बहुत ही वड़ा स्कैम जो उनफर्चिन आज दा मुद्धा ते गल हो रही है वक वक स्कैम्स दी जो आज दी डेट विच बहुत ही तेजी नाल लोकानू टार्गेट कर रहे हैं उनना दा फैदा ले रहे हैं ते अपाई थे सोचे है कि थोड़ी जी तौनू जानकारी इना दे बारे जरूर परवाइड करनी अब जी अपने ऑपने ड्रेक्ट डेपाउट पे जाज का लगा करोना चालदा गर ते होना ने सारे सोचल स्कोट ती अबरी जेने पांड़ जी किना नो किना नो तुसी सेंड किता है अपने एंप्लोयर नू जी जीना ना तुसी कम कर दे ओ अच्छा जी थैंक यू थैंक यू तोड़ी कॉल लेई सर अए इस तरह हुंदा है कि जो तोड़ा इंप्लॉयर है गा उना नू भी लीगली ऑब्लिगेशन है कि जो तोड़ी सारी सेंसिटिव इंपर्मेशन है पावे तोड़ी सोचल होए तोड़ा आड्रेस ए तोड़ी बैंक दी दीटेल्स जिस्टान रेक्ट ट्पॉजल है तुसी हुने मैंचन किती हर एक इंपलॉयर दी जिम्मेवारी बांदी है कि ओस इंपर्मेशन वो पर्टेक्ट करके रखन अगर तुसी सोच जोगे कोई भी ओफिस दे विच जित्थे होना दी अकाउंटिंग दा सिस्टम हुन दा है ओ लोक इन की ताले दे पिछे हों दी है चीज़ ओधे एक आकसे सिरफ अकाउंटेंट दा या जो हुमन रिसोर्स इस या जो पेरोल दे एंप्लोई सिरफ उना दा आकसे सुन दा है प्रोटी नो नो निबहान ले सिरफ तोड़ा पेरोल करन ले तोड़ा डौली टौघ या टॉड या तोड़ा 1099 प्रॉसस करन ले सिरफ उन रिजन ले एनी हुन दा के तोड़ी इंफ्रमेशन जो तोड़ी प्राइवट परसनल इना बाइशन है ओ एउ पंपनी वायड भी उस information नो protect करना इस तरह दे बहुत lawsuits हुए पिछले समय विच over the years, जिते किसी employer दी negligence करके, लापरवाई करके, ओ इंफरमेशन दी employees दी sensitive data अगर leak होया है, then ओ employees ने अगे जाके legal action दिता employer दे खलाफ कि किस तरह तुसी साथी information नो protect नी किता, जिम्मेवारी बन दी है so, जिते अपा गल कर रहे सी email scams दियो, थे phone दे scams भी बहुत ही तेजी नाल अजदी डेट विच सारे नो affect करें, मिन्नू पता है, मिन्नू पता है, मिन्नू पता नी, at least 5 या 10 daily robocalls, spam calls आन दिया होंगी, अद्दा टाइम तो Chinese विच गल कर दे, ते मिन्नू नी समझ लगदा कियो बन्दा है या कोई robot है, it's too much हो रहे है, but this is a really serious thing, अगर तुसी देखो, वक वक agencies, पावे ओ, United States विच, Federal Trade Commission हुए, पावे ओ, FCC हुए, पावे ओ, Department of Health हुए, ये सारी agencies, अज लोकानू वर्ण कर रहे हैं कि तुसी एक phone scam दा है, या text दे जरीए scam दा शिकार बन सक देओ, किस तरह दे scams आ रहे हैं, तो आनू पावे text message आएगा, कि जी तोड़े area विच, mandatory, required, covid testing हो रही है, ति तुसी इस testing ले इनाफ fee देनी है, ति तुसी अपनी ए information सानू text करो scam है, कदी भी तुनू कोई भी agency text करके एगा होगी कि तुसी mandatory covid test लेना है, ते ओधे पैसे तुनू pay करने पहने, या बिलकू scam है, बहुत popular scam आज दी date विच चल रहे है, एक होर scam जो अज दी date विच चल रहे है, ओ diabetes दे patients लेके, कि वक वक जो diabetes दे patients हन, उना नू phone calls, messages जा रहे ह कि तुसी अगर तुनू diabetes दा वकरा treatment, या सस्ती दवाईया, या सस्ती equipment चाही दिया, तुसी एस नमबर नू contact करिया, इथे अपनी information submit करो, इथे अपनी bank दी detail submit करो, ये भी scam है, unfortunately, आज नू सोच कि बहुत दुख हुंदा है कि इस तना दे scams, इस तना दे, you know, patients नू target कर दे, जो आड़ी किसी चीज तो बमार हन, but unfortunately, that is the way of the world. एक और scam जो इस चीज विच लिकल रहा है, ओ ये हैगा कि तौनू एक टेक्स आनदा है, also from a fake government agency, मतलब असली नहीं कोई government agency तौनू इस तरह कदी टेक्स करोगी, and ओ टेक्स तौनू कहनदा है कि तौडी आया रस तो, जो COVID टी पेमेंट आनी सी, ओ तुसी एथे रेट्रीव कर सक देयो, इस लिंक नू क्लिक करके, once again, अब बहुत ही, हैविली इस चीज नू इस चैनल ते कवर किता है, कि जो तौडी IRS, तौडी stimulus टी पेमेंट आनी है, गवर्मेंट वलनू, ओ तौनू डिरेक्ली या तौडी बेक काउं चानगी, गवर्मेंट तो, जिस तरह तौड़ा, टैक्स रीफंड तौनू मिल दा है, या ओ तौनू by फिजिकल मेल एक चेक दे तरह, तौड़े मेल विच आनगी, once again, from the government, ओ से जरिये जिस तरह तौड़ा, तौड़ा, टैक्स रीफंड मिल दा है, कदी भी IRS ना सुकर तौड़ा तौणू इस तरह तो कोई क्म्यूनिकेशन आन दी है, पाहिवे नो टैक्सट होए, पाहिवे नो फोन कॉल होए, ओ बिल्कुल स्केम है ओस चीजद नो तौड़ा, तौन बिल्कुल डिस्रिगाड करना चाहिदा है, जिथे रोबो कॉल आन तो रोबाट कर दिया है, so I know कि ओ एक असली इंसान नहीं है, कोई रिकॉर्डिंग है, कोई रोबाट है, जो बार बार कॉल करी जन्दा है, करी जन्दा है, करी जन्दा है, तौन एडिसन तौनु इस तरह नहीं कॉल करें कोगा, जी तौड़ी बिजली अपा काट देनी है, अगर ओ कर दे भी है, तुसी उन्दानु काओ, तौन वेरिफाई करो मेरे लिए इंफरमेशन, मिननु दस सो के तौड़ी कोल मेरी की इंफरमेशन है, कुछ एक दो पीसिस होंगे बड़ पूरी इंफरमेशन नहीं होएगी, एसे तरह तौनु इस तरह नहीं मेसेजज़ हूं सानु देखनू मिल रहा है, के कॉल आंदिया किसी एकष्पितल तो या हस्पितल तो या हिल्थ डपार्टमेंट तो के तौड़े एरिया वज फ्री वैक्सीन को वेट दी मिल रही है, पैसे देकर अपनी इंफिरमेशन देकर तुसी उउले सकतेयों, बिल्कुल जूट है, तौड़े ओए तौनु बहुने होएगी Don't fall for that, उस चीजनु ना मननो, उन्हों क्वेश्चिन करो, right? Once again, इस तना दे जो scams हन, उन्हा दे सिरफ एक या दो simple goals हने, तोड़े तो या पैसा या तोड़ी information लेना, ते अगर तुसी इस चीजनु question कर सकदे, उन्हानु बार-बार सवाल कर सकदे, उन्हानु verify कर सकदे, किसी होर चीजना क्रॉस चेक करके, तुसी अपने आपनु protect कर सक इस प्रोग्रम दे विच साड़ी कोशिश एही सीगी, जो वखवख आज दी डेट विच बहुत popular scams दे frauds चल रहे हन, खास करके, कोविड नु लेके, उन्हा दे बारे तौनु जानकारी जरूर होनी चाहिए ता कि तुसी इन्हान दे शिकार ना बनोते, जित्धे अपने इस तरह दे money दे scams हो सकते है, किस तरह दे email दे scams, किस तरह दे phone दे scams हो सकते है, इस IRS दे भी scams दे विच इंक्लूड होने है, once again, इस जो scam artists हन, इना दे सिरफ दो ही goal होने है, या ता तोडी personal information लाके, तोडी identity चोरी करके, ओदे नाल, कोई fraudulent criminal activity करना, या simply तोडी पैसे चो चीज़ रख सकते हो, मदे नजर और तुसी पुछ सकते हो, किसी भी interaction दे नाल पावियों, तौनों email आ रही है, phone आ रही है, text आ रही है, तुसी उना नो verify कर से दे हो, किने legitimate हैं, and hopefully अपने आपनों बचा सकते हो, इस program दे समापती विच मैं, unfortunately, एक बहुत ही घनोना जा scam बार दसना जरूरी है, ए है कि charity दे scams, जित्थे अज पूरी दुनिया नो इस महामारी ने इनी बुरी हालत चड़ता है, सारे नो एक दूजे दी help करन दी load हैगी, yes, but तौनों जरूर ए पुछना चाहिदा है, कि जदो तुसी किसी charity नाल अपनी help कर रहे हो, कि ओ charity legitimate हैगी भी या नहीं, charity दे scams विछ तुसी केस तरह verify कर सकदे, ओ legitimate है या नहीं, सब तो पहले phone numbers चेक करो, केस phone number तो charity तौनों contact कर रही है, अगर तौनों directly किसे दा phone आन दे हो, कहन दे है अपा, so and so charity हान, तुसी जरूर सानों डोनेट करो, उननों पुछो तोड़ी website की है, तोड़ी information की है, तुसी केस तरह कम कर दो, and अपनी research करो, बफोर तुसी ओदाई उननों पैसे फड़ा दो, अगर तौनों कोई email आन दी किसी charity वलनों, once again, तौनों दसता है अपा, कि केस तरह तौनां तुसी एक suspicious email नों चेक कर सकदे, कि ओ real हैगी, ओ sender दी field विछ जाके तुसी चेक करो, उन जादा time spent, and that's fine, that's okay, तुसी connect हो सकते हो इन चीजा देना, but तुसी ज़रूर aware रहो, that Facebook ते, या WhatsApp ते, जो तौनों messages आन दे है, हर एक message, जो charity दी तरह लगदा है, doesn't mean हो हैगा charity, right, अगर तौनों red cross to message आ रहे है, तुसी check करो, कि red cross actually a message send कर रही है, तुसी verify कर सकते हो इन चीज नो ओदाई देओ, एदिनाली program दी समापती कर दे, thank you for watching, कोई हो तोड़ी questions हो इस topic बारे है, किसे हो topic बारे है, जुरूरूर तुसी सारनों लिख सकते हो, call कर सकते हो, आश्मिता at justbroadcasting.com, info at justbroadcasting.com, एसे तरह सादनाल जुडे रहो, बढ़ हुने मिन्नु देओ,